इनके लबे रंगी की निठाबरें थी के जिसने चलिए जी, बुलाला ये गाउं से जो गईवे हैं सोतो को उठा दीजिए चैनल शुरू हो गया अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो ऐसा कर लेना वरना वैसा कर लेना ये सब बाते करने के लिए दूसरे यूटूबर मौझूद है काम शुरू करते हैं सवाल ये है कि मरने की दूआ करने के तालुक से सवाल आया है के حضور आलेठी सेयाएं के दीदार के लिए बंदा खुद के मरने की दूआ करता है कि इस दुनिया में उसको रहना नहीं है जी नहीं लगता है जी दिल की काफियत ऐसी है महबत में और गलब है महबत में वो बंदा इस तरी की के दिरफाव बोलता है दूआ के मरने के आर्शू तो ठीक है इसी तरह अगर दुनिया के फितनों से बचने के लिए अगर मौत की आर्शू करता है तो ठीक है, जैसे आपने देखा ओगा सारे फितनों से पहले बटे बूरे इस तरह कहते हैं, कि अल्हा तो दिन दिखाने से पहले हमें जो है वो मौत देना तो इस तरीके से दुनिया की किसे फितनों से बचने के लिए भी अगर कोई शक्स मौत की आरजू कर रहा है तो ठीक है इसके सिवा अगर सिरफ दुनिया के आफतों से बचने के लिए यानि खुद की तकलीफों से बचने के लिए मुसीबत और आजमाईश से बचने के लिए मौत की दूआ कर रहा है तो ये दुरूस्त नहीं है मसलें ये कि बीमारी दुख तकलीफ या तबियत वगेरा खराव ये अपनी खुर्बत को लेकर वो मौत की आरज़ू कर रहा है तो इस तरीके से मुसीबत या आजमाईश ब लगे दी हुई किसी तकलीफ पर मौत की आरज़ू इस तरह नहीं की जा सकती हदिस पाक के अंदर मफ़ूम है एक रिवायत में हुदूर अलजिसलाम ने फर्माया कि तुम में से कोई शक्स मौत की तमना ना करे और मौत आने से पहले उसकी दौ़ा भी ना करे याणि नेक लोग इसलिए ना करें कि वो अपनी नेकियों में इजाफा कर लेंगे और बुरे लोग इसलिए ना करें कि वो अपने गुनाओं से तौबा कर लें यानि क्या पता कि नेक लोग अपनी नेकियों में अधाफा करें और बुरे लोग तौबा करें इसलिए तुम में से कोई मौत की तमन्ना या अर्जु ना करें यानि उसकी नेकियों में मुमिन की उम्र खेर में इदाफा करती है इसलिए तुम में से कोई शक्स मौत की आरजू ना करे और दुनिया की मुसीबतों से यानि आजमाईश से भागते हुए मौत के आरजू करने के बारे में भी रिवायत मौजूद है धुरू अलाजने में उन्युके ऊशक्ति की आरजू या तमना ना करें दुनिया की मुसीबते है उसको मिदा बताया वो सम्सीबतों से बचने के लिए भी मौत की आरज़ू ना करें और फ справह ँब्या है अगर करनी पड़े, कभी मौत की दुआ तो इस तरहा करें, कि अल्लह तालिमात जो है वो बयान फर्मा दी कि सिर्फ दुनिया की मुसीबत से बचने के लिए भागने के लिए मौत के आरजुना करे और उसका इशारा भी फर्मा दिया कि नेक लोग किसले ना करें कि उनकी नेकिया ही बढ़ती है तो इस तरह आपने कभी अलमा से या बुजूर्गों से ये सुना भी होगा जिसकी उम्र लंबी होती है या उम्र ज्यादा होती है तो वो कहते हैं उम्र ज्यादा होने का पॉसिटिव माईने में इसको लेते हैं कि उम्र ज्यादा होती है तो नेकिया भी ज्यादा होती है, तो वो इस हदी से पाक का खुलासा है, जिसमें हुदुन ने फर्माया है, कि मौत की तमना ना करो, कि नेक लोग अपनी नेकों में इजाफा कर लेंगे, बुरे लोग अपने गुनाओं से वो तौबा कर लेंगे, तो इसलिए ये नहीं करने चाहिए, और अगर दीन के फितनों की वज़े से भी बंदा मौत की आरजू करता है, यानि दीनी फितनों की वज़े से तो वो भी जब कि वो वाकई फितना हो, जैसे ये कि दज्जाल वगेरा के बारे में अभी आपने अलमाद सुना ओगा, ये कि उसके आने से पहले मौत की आरजू करना या तमना करना, या ये के कभी आपने ये बी बी सुना होगा, ये लिए एन ये बज़ ऑने बिज़ दीन, ये अव भी ऐसा दिन ना आए माजला कि हम और या बद मजहब हो जाएं उनके रस्ते को अख्तियार करें ला ताला इससे बेहतर है कि हमें एमान और आफियत के साथ मसलके आला हज़रत इमाम अहल सुन्नत पर जो है हमें वो खेर आफियत से मौत दे तो इस तरह दीन के फितनों से या कि ना रजु कौर्द की आरजू की जा सकती हैं और सिर्फ मुसीबत से भागने के लिए मौत के आरजू नहीं करनी चाहिए बल्के यह करनी इ तब मेरे लिए जिन्दगी बहतर हो, मुझे जिन्दधा रख, फिर जब मेरे लिए मौत बहतर हो, तो मुझे मौत दे, इसी तरह कोई मरीज होता है, ये उमर रसीदा आदमी है, तो उसको देख करिए कि यार इसकी बीमारी जो देखी, नहीं जारे से बहतर ये है, कि अल्ला तल्हह बहतर जानता है, और उसकी जिन्दगी कब तक उसकी हख में बहतर है, और कब वो शिफायाव होगा, या कब वो वाफात पाएगा, इसका इल्मी जो है ल्ला तबारक बटाल。 उज़ को जादा आदा है, तो बंदा यह कहा कर लिए हमदर्द बना की जादा कोशिश कर चालता है कि मैं इसके लिए praat करीम हूं कि मैं इसकी भलाई चाहा हूं और मैं या जी देख रह तर इल्म है कि वह कितने बीमारी परदास्त कर सकता है। इसी तरी के सब देखें कि जितने शरीald के यह विपर अपलाई के गए गाएं वो UTI आप c00ए बरदास्त कर सकते है आपकी ताकतसे जाद ही हो ते से बाहर हो सकती हैं। धिकि इसी अवल में पढ़े नो बजे और रात को आदी रात के बाद तीन चार बजे उटके वितर पढ़ें अगर ये वाजिब कर दे जाता तो आप आजमाईश में आते हैं इसलिए अल्ला बहतर जानता है कि किसी जान पे इतना बोज नहीं डाला जाता है कि जो बरदाश नहीं करते है ना तो फिर शरीयत इससे पांच से कम रखती तो पांच मुमिन जो है वो अराम से इसको फोलो कर सकता है इसलिए रखी गई हुजर आले सलम को मिस्वाग को फर्ज ना करना हर वजो से पहले इसमें भी यह हिकमत है अल्ला रसूल की कि वो इतने ही एकाम मुसल्मानों पर दे मसले नहीं कि कमाने के लिए एक देश छोड़कर दुसरे देश भी चला जाएगा कि रोजी कमानी है और इल्मिदीन हासिल करने के लिए बाजू की मस्जिद में भी नहीं जाएगा कि इमाम से जाके सीहले तो वो से बोज लगने लगता है कि पूरे दिन ऑफिस से आएंगे काम करेंगे फैक्टरिस आएंगे ऐसा करेंगे कहां सीखने का टाइम है तो उसको वो बोज मालूम होता है और दुसरे देश भी चले जाना घरवालों को सालो साल चोड़ गे तो उसको बोज मालूम नहीं होता तो अल्ला ताला जानता है कि बंदा कितनी तकलिफ उठा सकता कितने नहीं उठा सकता अल्ला किसी जान पर उसके जहलने से ज्यादा बोज नहीं डालता लेहाजा किसी के लिए मौत की आर्जू या मौत की तबनने इस किसम से उन्हें करने चाहिए चाहें मरीज कैसा भी मरीज हो उसके लिए अच्छी दूआ करें उसकी शिफायाब उन दूआ करें उससे अपने लिए दूआ करां लेकिन उसके लिए जुम्ले हर्गीज ना बोलें कि इससे बहतर तो यह है कि इसे मौत मिल जाए पत्फर ले असलाले पुरनवार बनाया